क्या आप भी अपने बालों को इस तरह से लंबा, घना, खूबसूरत बनाना चाहते हैं? बालों की ग्रोथ नहीं हो पा रही है, बालों में घनापन नहीं है, बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे हैं, जब कोम करते हैं तो जड़ से ही बाल निकलने लगते हैं। क्या आप भी अपनी चोटी को इस तरह से मोटी बनाना चाहते हैं? तो फ्रेंड्स, आज की रेमेडी इतनी ज़्यादा पावरफुल है, अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से इसे बना करके अप्लाई करते हैं तो यकीन मानिए हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगा। आपके बालों की ग्रोथ बढ़ेगी, बालों में घनापन आएगा, आपके बाल बहुत ही सिल्की और शाइनी हो जाएंगे, आपके बालों में चमक आएगी। तो हाय एवरीवन, मैं हूँ लक्ष्मी, मेरे चैनल Laxmi's kitchen magic में आप सबका स्वागत है। वीडियो अगर थोड़ी सी भी यूजफुल लगे तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में शेयर जरूर कर दें। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देरी ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको यहाँ पर कोई भी बर्तन ले लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक पतीला लिया है और इसके बाद आपको लेने हैं मेथी दाना। जी हाँ फ्रेंड्स, मेथी तो हम सबके किचन में हमेशा ही अवेलेबल होता है, लेकिन हमें पता नहीं होता है कि हम मेथी का इस्तेमाल अपने बालों में कैसे करें, कैसे हम मेथी का इस्तेमाल करके अपने बालों को लंबा, घना, खूबसूरत बना सकते हैं, बालों की जड़ों को मजबूत बना सकते हैं। मेथी में निकोटेनिक नामक एसिड और भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है जो हमारे बालों की जड़ों को मजबूत करता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको दो चम्मच भर करके मेथी दाना ले लेना है, इससे ज़्यादा आपको मेथी नहीं लेनी है। मेथी हमारे डैमेज बालों को रिपेयर करता है, बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है, बालों में घनापन लाता है। नेक्स्ट आपको लेने हैं चावल। तो आपके पास जो भी चावल है आप वो ले सकते हैं। अगर आपके बालों में गंजापन आ रहा है, बालों की ग्रोथ रुक गई है, तो अपने बालों में चावल का इस्तेमाल करें। चावल हमारे बालों को सिल्की, शाइनी व बाउंसी बनाता है, हमारे बालों में चमक लाता है, नए बाल उगाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। तो तीन चम्मच भर करके आपको चावल लेने हैं और इसमें पानी डाल दें और इसे अच्छे से वॉश करें ताकि चावल के ऊपर जो भी केमिकल होंगे, पाउडर मिक्स होगा, वो निकल जाएंगे। तो दो से तीन पानी से इसे अच्छे से वॉश कर लेना है। तो देख सकते हैं पानी बहुत ही ज़्यादा गंदा हो गया है, तो इसे हम निकाल देंगे और फिर से दूसरा पानी से इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन पानी से वॉश कर लिया है। अब इसमें ढेर सारा पानी ऐड कर देंगे। अब इसे गैस पर चढ़ा देना है और इसे बीच-बीच में चलाते रहना है। तो अब हम इसमें उबाल आने देते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, पानी में उबाल आ चुका है और अब हम इसमें दो चीज़ें और ऐड करेंगे। और इसका इस्तेमाल बॉयज हो या फिर गर्ल्स हो, कोई भी कर सकता है, क्योंकि लड़कों के भी बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ने लगे हैं, टूटने लगे हैं। तो इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से बॉईल करेंगे ताकि इसके अंदर जो भी गुण है वो पानी में आ जाए।
जब ये अच्छे से पक जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे एलोवेरा जेल। तो यहाँ पर मैंने प्लांट का लिया है और इस रेमेडी के लिए आपको प्लांट का ही एलोवेरा जेल लेने हैं। और आप भी जानते हैं कि एलोवेरा जेल हमारे बालों के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने एलोवेरा के दो लिप्स लिए थे और उसका सारा ही जेल निकाल लिया था। तो अब हम एलोवेरा को दो से तीन मिनट के लिए पकाएँगे ताकि एलोवेरा के अंदर जो भी गुण है वो पानी में आ जाए। एलोवेरा हमारे स्कैल्प को हेल्दी रखता है, हमारे स्कैल्प के पीएच लेवल को बैलेंस करता है। आप भी जानते हैं कि एलोवेरा हमारे बालों को लंबा, घना, खूबसूरत बनाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। आजकल बाल झड़ने की समस्या आम हो चुकी है, तो इसलिए नेचुरल चीज़ों का ही अपने बालों में इस्तेमाल करें। बाल झड़ने के कई सारे कारण भी होते हैं। उसमें पहला कारण है बहुत सारा केमिकल वाले प्रोडक्ट का इस्तेमाल अपने बालों में करना, पार्लर में जाकर के महँगा महँगा स्पा कराना। इससे फ्रेंड्स हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं। कुछ दिन तो अच्छा लगता है, लेकिन धीरे धीरे आप देखेंगे कि बाल इतने डैमेज हो जाते हैं कि जड़ से ही निकलने शुरू हो जाते हैं, बालों में फ्रीजनेस से आ जाती है। और दूसरा कारण होता है हमारा खान पान। अगर आप सही डाइट नहीं ले रहे हैं, खूब सारा पानी नहीं पी रहे हैं, जब अंदर से आप हेल्दी नहीं हैं तो आपके बाल हेल्दी कैसे होंगे? तो इसलिए अच्छी डाइट लें और खूब सारा पानी पिएं। तो इसे फ्रेंड्स आपको पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से बॉईल करना है ताकि इसके अंदर जो भी गुण है वो पानी में अच्छे से आ सके। आप देखेंगे जैसे जैसे एलोवेरा जेल घुलते जाएगा, पानी अपने आप ही जेल फॉर्म सा होते जाएगा। ये बिल्कुल ही नेचुरल है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये बॉयल हो चुका है। मैंने इसे पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से बॉयल किया है। तो गैस को बंद कर दें और इसे छन्नी लगा करके छान लेने हैं। तो जो भी बड़े बड़े टुकड़े बच गए हैं एलोवेरा जेल के, तो इसका यूज कैसे करना है ये मैं आपको आगे बता दूंगी। तो देखिए जितना भी इसका जेल है वो सारा ही हम निकाल लेते हैं। अब यहाँ फ्रेंड्स एलोवेरा के जो बड़े बड़े टुकड़े रह गए हैं तो इसका यूज मैं आपको आगे बता देती हूँ। और यहाँ देखिए बहुत ही अच्छा हमारा हेयर टॉनिक बन करके तैयार हो चुका है। तब इसे ठंडा होने देते हैं। जब ठंडा हो जाए तो हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें डाल देंगे। साथ ही हम इसमें डाल देंगे एलोवेरा जेल के जो बड़े बड़े टुकड़े रह गए हैं वो डाल देंगे।
अब लिड लगा दें और लिड लगा करके इसको ग्राइंड कर लेने हैं। तो यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है और बिल्कुल झाग फोम सा हो चुका है। तो अब इसे हम एक बर्तन में निकाल देते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स इसका बिल्कुल कलर ही चेंज हो चुका है। तो अब इसे लगाना कैसे है फ्रेंड्स, इसे लगाने का सही तरीका आपको पता होना चाहिए।
और इसे लगाने से पहले हम इसमें ऐड करेंगे एक विटामिन ई की कैप्सूल। ई बियोन फोर हंड्रेड की कैप्सूल आती है और ये मार्केट में आपको ईजिली मिल जाएगा। बहुत ही कम प्राइस होता है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर से मंगा लीजिएगा और ये हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो विटामिन ई का हम सारा ही ऑयल इसमें डाल देंगे। अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे हैं, बालों का झड़ना बंद नहीं हो रहा है, तो आप विटामिन ई का यूज करें अपने बालों में। आप देखेंगे बहुत ही जल्दी बालों का झड़ना बंद हो जाएगा। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे लगाना कैसे है फ्रेंड्स ये जान लीजिए। आपको इसे अपने धुले हुए बालों में लगाना है तो आपको एक स्प्रे बॉटल ले लेना है, नहीं है तो आप कॉटन की सहायता से अपने स्केल पर लगाएं। पाँच मिनट के लिए मसाज करें और इसे लगाने के बाद आपको शैम्पू बिल्कुल भी नहीं करनी है। आप चाहे तो नॉर्मल पानी से बालों को वॉश कर सकते हैं। आप इसे नाइट में भी लगा सकते हैं, रात में लगाएं, पाँच मिनट का मसाज दें और सुबह बालों को वॉश कर सकते हैं। शैम्पू बिल्कुल भी नहीं करना है और इसे वीक में आपको तीन से चार दिन भी कर सकते हैं आराम से, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप यकीन मानिए, आप इसको लगातार यूज कीजिए, आप इसके रिजल्ट देख करके हैरान हो जाएंगे। आप ज़रूर से ट्राई करिएगा फ्रेंड्स, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देता है। आप इसे यूज कीजिए और रिजल्ट हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।